Friends, welcome to SK classes. आपका स्वागत है एसके क्लासेस में। जैसे कि आप सभी जानते हैं, आपको एसके क्लासेस से इंफॉर्मेशन दी जाती है किसी भी आपके गवर्नमेंट जॉब के एग्ज़ाम की, आपके यूनिवर्सिटी से रिलेटेड जितनी भी आपके न्यूज़ आती हैं आपको हम इन्फॉर्म करते हैं। तो आज हम आपको बीएड प्रैक्टिकल, जो एक बीएड स्टूडेंट में एक प्रैक्टिकल को लेकर डर रहता है, तो वो डर आपका बेकार है, बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है। हम बताएँगे आपको कि प्रैक्टिकल में कुछ ऐसा नहीं करना है, बस थोड़ी से आपको अपना माइंडसेट अच्छा रखना है और जो भी आपने किया है उसे प्रॉपर अपना वहाँ पे प्रदर्शन करना है, ठीक है, परफॉर्म करना है। तो आज हम बीएड प्रैक्टिकल फ़र्स्ट ईयर से रिलेटेड कुछ चीज़ें बताएँगे और मेरा खुद का एक्सपीरियंस रहा है, मैं अपने एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग बताऊंगी। मैं 2020 की पास आउट स्टूडेंट हूँ, तो मैं खुद बताऊंगी कि मेरे साथ प्रैक्टिकल कैसा रहा, मेरा प्रैक्टिकल, और किस तरह से एग्ज़ामिनर आए और क्या उन्होंने मेरे से पूछा। आइए देखते हैं। देखिए, आप असाइनमेंट फाइल्स बनाते होंगे, आपने असाइनमेंट फ़ाइल बनाई होगी, आपने अपनी फ़ाइल्स बनाई होंगी, प्रोजेक्ट फाइल्स बनाई होंगी। तो देखिए, जितनी भी असाइनमेंट फ़ाइल या प्रोजेक्ट फ़ाइल होती है आपकी, हमें ये ज़रूर ध्यान रखना है कि जितनी भी हमारी असाइनमेंट फ़ाइल्स हैं और प्रोजेक्ट फ़ाइल्स हैं वो एक तो प्रॉपर कवर हो। सबसे इम्प्रेशन देखिए, एक एग्ज़ामिनर पे इतना टाइम नहीं होता कि वो बार बार आपकी फ़ाइल्स खोल के आपसे क्वेश्चन पुटअप करेगा। सबसे पहले आपका जो सबसे पहला इम्प्रेशन जाएगा, आपकी assignment file, project file cover है प्रॉपर अच्छे से, तो एग्ज़ामिनर को लगेगा कि एक आप एक ब्रिलियंट स्टूडेंट हैं, आप पढ़ाई को सीरियसली लेते हैं। तो आपके असाइनमेंट फ़ाइल और प्रोजेक्ट फ़ाइल कवर हों, उन पे प्रॉपर नेम हो कि किस चीज़ पे आपने असाइनमेंट बनाया है, कौन से सब्जेक्ट से रिलेटेड आपने असाइनमेंट बनाया है। और ऐसे ही आपका फाइल्स में होना चाहिए कि किस उस पे आपने, मतलब किस टॉपिक पे आपने प्रोजेक्ट फ़ाइल बनाया है। और जितने भी प्रोजेक्ट फ़ाइल आप बनाएंगे उसमें एक चीज़ ध्यान रखेंगे कि आपको पिक्चर्स का यूज़ करना है। अगर मान लो एग्ज़ामिनर ने आपकी प्रोजेक्ट फ़ाइल खोल ली और उसको पिक्चर्स दिखे आपके प्रोजेक्ट फ़ाइल के टॉपिक से रिलेटेड, तो वो आपसे पूछेगा ही नहीं। वो जानता होगा कि आपने ज़रूर इन पिक्चर का यूज़ किया है, तो आप इस बारे में जानते होंगे कुछ। तो ये दोनों बातें तो आपको मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं कि आपकी फ़ाइल कवर हो, असाइनमेंट आपके पूरे हों, प्रोजेक्ट फ़ाइल पूरी हो और प्रोजेक्ट फ़ाइल भी कवर हो, अच्छे से सब्जेक्ट का नेम लिखा हो। और आपको अपने सब्जेक्ट, जितने भी आपके फ़र्स्ट ईयर में सब्जेक्ट रहे होंगे, आपको सबका नाम भी पता होना चाहिए। कई बार एग्ज़ामिनर हमसे कुछ नहीं पूछता, बस नाम पूछ लेता है हमारे सब्जेक्ट का। और हमें क्या होता है कि हम ना प्रॉपर नाम याद ही नहीं रखते, हम एक शॉर्ट फॉर्म में याद रख लेंगे नाम, तो वो इम्प्रेशन बड़ा ही बेकार जाता है। इसलिए आपको प्रॉपर नाम याद होना चाहिए अपने सब्जेक्ट का।
तो ये बहुत मोस्ट इम्पोर्टेंट है, ये ध्यान रखेंगे आप। दूसरी, आपकी file, assignment file, project file check होनी चाहिए प्रॉपरली। आपका जो भी इंडेक्स होगा उसे मेंटेन होना चाहिए। सबसे पहले जब भी एग्जामिनर आपकी फ़ाइल खोलेगा तो सबसे पहले उसका ध्यान इंडेक्स पे पड़ेगा कि आपने इस प्रोजेक्ट फ़ाइल के अंदर क्या-क्या लिखा है, वो इंडेक्स आपका बता देगा उसको, या आपने कौन-कौन से असाइनमेंट किस सब्जेक्ट में बनाए हैं, ये सब उसे कैसे पता चलेगा, इंडेक्स। इतना उन पे समय नहीं होता कि दो या एक मिनट ज़्यादा से ज़्यादा, तो उन पे समय नहीं होता कि आपसे वो पूछने बैठेंगे और आपके जवाब का इंतज़ार करेंगे। तो ये एक आपको मैंने बता दिया, असाइनमेंट प्रोजेक्ट फाइल पूरी होनी चाहिए, प्रॉपर कवर होनी चाहिए और अच्छी तरह से चेक होनी चाहिए, इंडेक्स आपका मेंटेन होना चाहिए, ये आप ज़रूर ध्यान रखेंगे। आपको सभी असाइनमेंट फाइल के सब्जेक्ट से रिलेटेड नाम प्रॉपर पता होने चाहिए, not in a short form, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखेंगे। हमारी फोर्थ है कि लेसन प्लान जो हमारे होते हैं, लेसन प्लान बनते हैं हमारे, तो वो रजिस्टर हमारे कंप्लीट होने चाहिए, सीरियल मेंटेन होनी चाहिए कि किस दिन किस डेट पे आपने ये लेसन प्लान पढ़ाया है, तो आपकी डेट भी मेंटेन होनी चाहिए इंडेक्स में, ठीक है, सीरियल मेंटेन विद डेट, तो ये आप ध्यान रखेंगे, चेक भी होनी चाहिए। अब देखिए, जब हमारा प्रैक्टिकल होता है तो हमें एक लेसन प्लान तैयार करना होता है। एग्जामिनर के अकॉर्डिंग हो सकता है कि एग्जामिनर वो पढ़ाए या ना पढ़वाए। फर्स्ट ईयर में ज़्यादातर पढ़ा के नहीं देखा जाता, आपकी माइक्रो मैक्रो टीचिंग हो जाती है, उसी बेस पे आपके नंबर दिए जाते हैं। और जो आपका प्रैक्टिकल होता है वो बस लेसन प्लान आपको तैयार रखना होता है कि उससे एग्जामिनर कोई क्वेश्चन आपसे पुटअप ना कर ले। तो आपका एक लेसन प्लान तैयार होना चाहिए, उसे में पता होना चाहिए आपने किस टॉपिक पे लिखा है, किस तरह से लिखा है। जैसे लेसन प्लान को सबसे मोस्ट कॉमन क्वेश्चन है कि लेसन प्लान बनाते हुए हमें बच्चे की प्रीवियस नॉलेज को जानना है, तो हमें प्रीवियस नॉलेज के बारे में बच्चे से पूछना चाहिए, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन आपको पता होने चाहिए। आपका एक लेसन प्लान कंप्लीट आपको लर्न होना चाहिए। आपका नेक्स्ट है टीचिंग एड्स। देखिए, आपके पास टीचिंग एड्स होने चाहिए, आपको टीचिंग एड्स के प्रॉपर नाम पता होना चाहिए, टीचिंग एड्स किस तरह से यूज़ करे जाते हैं वो आपको पता होना चाहिए। जैसे कि हमारे टीचिंग एड्स में क्या आता है, चार्ट्स आते हैं, हमारे मॉडल आते हैं, डस्टर आता है, चौक आता है, पॉइंटर आता है, ठीक है। अब एग्जामिनर कई बार पूछ लेता है, मेरे से ही मैं अपने बताऊं प्रैक्टिकल की बात कि मेरे से पूछा गया है कि जो आप चार्ट या मॉडल किसी लेसन प्लान को बनाने में यूज़ करते हैं वो आप किस तरह से, मतलब किस कहाँ पे टांगते हैं, तो ये हमारा हमेशा लेफ़्ट साइड पे टंगा होना चाहिए, ठीक है। डस्टर, डस्टर हमारा लेफ़्ट हैंड में होना चाहिए। और हमारा डस्टर, ये भी क्वेश्चन पुटअप होता है कि आपको डस्टर का यूज़ कैसे करना चाहिए, तो आपको डस्टर का यूज़ ऊपर से नीचे नहीं, बल्कि सॉरी नीचे से ऊपर आपका डस्टर का यूज़ करना गलत हो जाता है। आपको डस्टर का यूज़ हमेशा ऊपर से नीचे की तरफ करना चाहिए। ऊपर से पहले आप ऊपर का रब करेंगे फिर नीचे का।
मॉडल हो गए, चार्ट हो गया आपके लेफ़्ट साइड में होने चाहिए, पॉइंटर आपका लेफ़्ट हैंड में होना चाहिए और डस्टर हमेशा आपका लेफ़्ट हैंड में होना चाहिए, तो ये आप ध्यान रखेंगे। और सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट, आपका कॉन्फिडेंस लेवल हाई होना चाहिए। भले ही आपको कुछ नहीं आता, पर आपको ऐसा नहीं दिखाना है कि आपको नहीं पता है। आपका कॉन्फिडेंस लेवल हाई होना चाहिए, आपके चेहरे पे स्माइल होनी चाहिए। आप एक टीचर हैं, एग्जामिनर आपसे स्टूडेंट की तरह नहीं मिल रहा है, आप एक टीचर हैं। भावी भविष्य में आप बच्चों को पढ़ाएंगे, भावी टीचर होने वाले हैं आप, तो आपके चेहरे पे स्माइल होनी चाहिए। किसी भी प्रकार की शिकन, किसी भी प्रकार का डर आपके चेहरे से नहीं दिखना चाहिए। और देखिए, एग्जामिनर और कुछ नहीं पूछता, सब्जेक्ट रिलेटेड क्वेश्चन पूछता है। जो भी आपने असाइनमेंट बनाए हैं, प्रोजेक्ट बनाए हैं, थोड़ा बहुत उनके बारे में आपको थोड़ा बहुत पता होना चाहिए, ताकि आप एक या दो लाइन में उन्हें डिस्क्राइब कर सकें। सबसे पहले तो वो आपसे सब्जेक्ट के नाम ही पूछ सकता है, तो ये आपको ज़रूर पता होना चाहिए। ये मैंने आपको पहले भी बताया है। और एक बात कि फ़र्स्ट ईयर में हमारी एक जर्नल इंग्लिश और जर्नल हिंदी की कंबाइंड फाइल बनती है, जिसमें टॉपिक रहते हैं जैसे आपका नाउन क्या है, प्रोनाउन क्या है, वर्ब क्या है, नंबर्स क्या हुए, अपोजिट क्या हैं, इस तरह की चीज़ें बनाई जाती हैं। हिंदी में संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, इन सब के बारे में व्याख्यान किया जाता है। तो आपको एक तो इनके लिए जो आपका नॉलेज है एक आपको पता होना चाहिए। अप टू टेंथ लेवल के अकॉर्डिंग आपको ये पता होना चाहिए कि नाउन क्या है भाई, आप एक लाइन में डिस्क्राइब कर सकें नाउन को, उसके आप पार्ट्स बता सकें। अब देखिए, मेरा जो प्रैक्टिकल का एक अनुभव है उसमें मेरे से पूछा गया कि आप ये बताइए what is proper noun, what is proper noun, ठीक है। और नेक्स्ट हिंदी में मेरे से पूछा गया विशेषण के भेद बताइए। तो इस तरह के क्वेश्चन वहाँ से पुटअप करने करे गए हैं। और जनरल इंग्लिश और हिंदी की जो कंबाइंड फाइल बनती है, सबसे पहले उसमें नज़र जाती है एग्जामिनर की, उसको आप अच्छी तरह से डेकोरेट करें। और लास्ट थिंग है कि आपका प्रैक्टिकल फाइल होल्डर में जब भी आप एग्जामिनर के पास जाएं, आपकी सारी फाइल, असाइनमेंट, प्रोजेक्ट फाइल आपकी प्रैक्टिकल फाइल होल्डर में होनी चाहिए। यानी कि आप हाथ में ले जाके खड़े हो जाएंगे वहाँ पे। प्रैक्टिकल फाइल होल्डर आप शॉप से परचेज़ कर लें और ये प्रैक्टिकल फाइल होल्डर के नाम से ही आपको मिलेगा और इसमें आपके असाइनमेंट और प्रोजेक्ट रखे होने चाहिए प्रॉपर वे में। और आपके प्रैक्टिकल फाइल होल्डर पर आप एक मेंशन करें, आप एक पेज चिपकाएं, एक चिट चिपकाएं, उसमें मेंशन करें कि आपका रोल नंबर क्या है, आपकी क्लास क्या है, आपका ईयर कौन सा है बीएड का, और आप ये भी मेंशन करें कि आपने इस फाइल होल्डर में कितने असाइनमेंट, उनके नाम, कितने प्रोजेक्ट और उनके नाम, कौन-कौन सी फाइल आपने रखी है, आपके उस चिट में होना चाहिए।
और देखिए आपका कॉन्फिडेंस जितना अच्छा होगा एग्ज़ाम घर पे उतना ही अच्छा आपका प्रभाव पड़ेगा। आई होप आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। हम बीएड सेकेंड ईयर में क्या क्या बातें हमें ध्यान रखनी चाहिए प्रैक्टिकल के लिए, हम दूसरी अपनी वीडियो अपलोड करेंगे, लेके आएंगे आपके लिए। आई होप आपको ये पसंद आएगी। Please subscribe my channel. Thank you friends.